है आपको अपना इस यूट्यूब चैनल में। B.Ed का जो मामला है, सुप्रीम कोर्ट का जवाब क्या आएगा, आप लोगों का कमेंट था कि क्या होगा 9 तारीख के डेट में, क्योंकि 9 तारीख की सुनवाई होने वाली है जो एसएलपी याचिका दायर किया गया है, ठीक है ना। तो इसका जो है 9 तारीख की सुनवाई होने वाली है और B.Ed वालों के लिए यह बड़ा दिन होने वाला है और साथ ही साथ D.el.ed वालों को भी बड़ा दिन होने वाला है, क्योंकि D.el.ed वाले सोच रहे हैं कि B.Ed कैसे भी करके बाहर हो जाए ताकि हम लोग का कम नंबर वालों को भी सिलेक्शन यहाँ पर पूरी तरीके से मिल जाए और वाकई D.el.ed वालों के साथ जो है अन्याय जो हो रही थी वह न्याय मिल जाएगी अगर सिर्फ D.el.ed वालों का ही होगा तब, क्योंकि 1 to 5 का ही हक है सिर्फ D.el.ed वालों के लिए। ये B.Ed वालों के लिए तो बहुत सारे ऑप्शन है, 6 to 8 में जा सकते हैं, 9 to 10 में जा सकते हैं, 11 to 12 में जा सकते हैं। तो इस कंडीशन में B.Ed वाले भी अपना मौका गंवाना नहीं चाह रहे हैं और D.el.ed वाले भी अपना मौका नहीं गंवाना चाह रहे हैं, ठीक है ना। बट आपको मैं बता दूं कि 9 तारीख की जो सुनवाई होने वाली है उससे पहले जो एनसीईआरटी का फैसला आया था वो मैं आपको फिर से दोहरा देना चाहता हूं, क्योंकि आप सभी जो है कमेंट कर रहे थे कि 9 तारीख को जो सुनवाई होगी क्या होगा क्या नहीं, कुछ उपाय बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, सुप्रीम कोर्ट का जो, जो निर्णय होता है वह सर्वोपरि होता है, उनका निर्णय को कोई भी नहीं टाल सकता है। बट कोई केसेस में ऐसा होता है जो सारा प्रूफ दिखाना पड़ता है, सब चीज़ करने के बाद ही कुछ जो है निर्णय निकल के सामने आती है। लेकिन एनसीईआरटी का जो भी फैसला हो, यहाँ पर देखिएगा एनसीईआरटी ने जो कुछ कुछ बोले हैं, वे बोले हैं कि शिक्षण परिशिक्षण एनसीईआरटी जो है आप सभी को वे बोले हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वही सर्वमान्य है, वही सभी राज्यों को मानना है और सभी राज्यों के पास लेटर भेज चुके हैं। तो जब इस कंडीशन में सभी राज्यों के पास लेटर चल गई है तो यहाँ पर बीपीएससी ने उससे पहले एक लेटर जारी किया था। उन्होंने कहा था कि शिक्षण प्रशिक्षण के किसी भी उपाधि के मान्यता के बिंदु पर अथवा किसी उपाधि विशेष के समतुल्य के बिंदु पर किसी भी प्रकार के विवाद की स्थिति में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई के परामर्श से विभाग का अंतिम निर्णय होगा। तो यहाँ पर जब एनसीईटी ने गाइडलाइन जारी कर ही दिया, सभी राज्यों को लेटर भेज ही दिया, तो फिर अब रह क्या गया फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो यही जो है के के पाठक सर जो है यहाँ पर एसएलपी याचिका जो दायर की है वहाँ से क्लियरिटी मिलेगी, सामने निकल के आएगी कि क्या B.Ed को रखना है या नहीं। एक हमको लिखित दीजिए या कुछ क्लियर फैसला निकल के सामने आ जाएगा, उसके बाद में आप लोगों के सामने निर्णय देखने को मिलेगा। तो 9 तारीख की सुनवाई होनी है, 9 से 10 के बीच में आपको जो है ये खबर मिल जाएगी और क्लियर कट मामला सामने आ जाएगा। तो जब ये खबर 9 तारीख को जब आ जाएगी तो फिर एक तेरह तेरह अक्टूबर को भी सुनवाई होने वाली है, जो कि B.Ed वालों की तरफ से किया गया है, ठीक है ना।
तो उसका भी जजमेंट यही निकल कर सामने आएगा जो नौ तारीख का आएगा। नौ तारीख को आएगा, जो आएगा हंड्रेड परसेंट समझिए कि वहाँ पर क्लियर आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। तो ये था फ्रेंड्स। और जो बीपीएससी की बात कर रहे हैं तो बीपीएससी भी एनसीईटी के ऊपर में ही डिपेंड है कि उनका जो भी फैसला रहेगा वही सर्वमान्य रहेगा, उन्हीं के फैसला को हम लोग पालन करेंगे, ठीक है ना। तो एनसीईटी ने तो ऑलरेडी यहाँ पर फैसला दे दिया है और सभी राज्यों के पास लेटर भेज दिया है, लेकिन के के पाठक सर जो है यहाँ पर एसएलपी याचिका दायर की है। अब वहाँ से क्या खबर निकल के सामने आता है, जो कुछ भी न्यूज़ निकल के सामने आएगा मैं आपके सामने बताने का प्रयास करूँगा। और उम्मीद करता हूँ कि आपको इतनी बातें जो है समझ में आ गया होगा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक करके जरूर जाइएगा और इस चैनल के साथ नहीं जुड़े हुए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार का वीडियो आपको हमेशा मिलती रहती है, ठीक है ना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज को वीडियो इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं एक नया वीडियो नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।